नमस्कार प्रिय विद्यार्थियों, सबसे पहले शिक्षक दिवस की बहुत बहुत शुभकामनाएं। आज के अपने इस सेशन में बात करने वाले हैं फूड कॉरपोरेशन ऑफ इंडिया की जो एजी थर्ड की वैकेंसी है वो वास्तव में आने वाली है या फिर अफवाहें हैं। इसके अलावा अगर आएगी तो Exam Pattern क्या रहेगा, Syllabus क्या रहेगा और हम तैयारी है वो कैसे कर सकते हैं। वन बाय वन बात करते हैं। सबसे पहले क्या वास्तव में वैकेंसीज आने वाली है? वैकेंसी आने वाली है, लेकिन अभी थोड़ा सा समय लेंगे, है ना। ये वैकेंसी हम कह सकते हैं 2024 के लास्ट तक आने की संभावना है या 2025 के शुरू में, ज़्यादा प्रोबेबिलिटी 24 के लास्ट तक। अब देखो, जब इसका नोटिफिकेशन आएगा तो उसके बाद लगभग फेज फर्स्ट का पेपर दो ढाई महीने के आसपास हो जाएगा, यानी ज़्यादा समय नहीं देती है ये वैकेंसी। उसके बाद फेज फर्स्ट का रिजल्ट आते ही फेज सेकंड का पेपर बहुत जल्द कंडक्ट हो जाता है, दस दिन में, पंद्रह दिन में, यानी बहुत जल्दी ये वैकेंसी क्या है नोटिफिकेशन जारी करने के बाद पूरी कर दी जाती है। ये अच्छी बात है कि नोटिफिकेशन आने के बाद ये वैकेंसी बहुत जल्दी पूरी होती है और बहुत लंबा समय नहीं लेती है। अब देखो, बात करें कि इसका पैटर्न क्या रहेगा। अगर स्टूडेंट पैटर्न की बात करें उससे पहले हम eligibility क्राइटेरिया की बात कर लेते हैं, क्योंकि मोस्ट ऑफ स्टूडेंट का तो यही होगा। ये तो आप लोगों को पता ही है ना, food corporation of India centre की ही वैकेंसी है। तो eligibility क्राइटेरिया सभी स्टेट के स्टूडेंट है वो एलिजिबल रहेंगे। अब क्वालिफिकेशन में बात करें तो बीएससी एग्रीकल्चर या फिर एलाइड सेक्टर के अंदर हुआ है तो। इसके अलावा मैं बात करूं तो बॉटनी से जिसका बीएससी है, जूलॉजी से है, बायोटेक्नोलॉजी से है, बायोकेमिस्ट्री से है या माइक्रोबायल फूड साइंस से है, या फिर हम बात करें बीटेक, या फिर हम बात करें B in BE in food science, चाहे बीटेक है चाहे बीई है, है ना, bachelor in bachelor in engineering है, चाहे वो फूड साइंस के अंदर है या फूड साइंस एंड टेक्नोलॉजी के अंदर है, एग्रीकल्चरल इंजीनियरिंग के अंदर है, बायोटेक्नोलॉजी के अंदर है, यानी ग्रेजुएशन है वो इनके अंदर है, तो भी क्या है स्टूडेंट एलिजिबल है। तो ये eligibility क्राइटेरिया है। एग्रीकल्चर या एलाइड से अगर आपकी बीएससी है, या फिर क्या है बॉटनी, जूलॉजी, बायोटेक्नोलॉजी, बायोकेमिस्ट्री या माइक्रोबल फूड साइंस से है, या फिर आप बी टेक फूड साइंस या फूड साइंस एंड टेक्नोलॉजी से हैं, या एग्रीकल्चरल इंजीनियरिंग से हैं, या बायोटेक्नोलॉजी से हैं, तो आप इसके लिए एलिजिबल रहेंगे। पिछली बार का यही पैटर्न था और जाहिर सी बात है इस बार भी सेम पैटर्न ही रहेगा, इस बात में कोई डाउट नहीं है। अब हम बात कर लेते हैं Exam Pattern क्या रहेगा। देखिए स्टूडेंट, इसका एग्जाम दो फेज में होगा, फेज फर्स्ट और फेज सेकंड। अब चाहे आप इसे प्री और मेंस मान लें, है ना, चाहे फेज फर्स्ट या फेज सेकंड मान ले। फेज फर्स्ट बहुत ज्यादा चैलेंज वाला नहीं होता है। फेज फर्स्ट के अंदर अगर अपने बात करें तो फेज फर्स्ट के अंदर आपके सब्जेक्ट रहेंगे, एक तो इंग्लिश लैंग्वेज है ना, 25 क्वेश्चन आएंगे और 25 मार्क्स का ही रहेगा। इसका जो लैंग्वेज रहेगा भाई इंग्लिश का सब्जेक्ट का है तो इसका तो इंग्लिश ही रहेगा और इसको अटेम्प्ट करने के लिए आपके पास 15 मिनट का समय होगा। फिर रीजनिंग एबिलिटी बायलिंगुअल रहेगा, इंग्लिश और हिंदी दोनों में ही रहेगा, यानी कुल मिला के हिंदी और इंग्लिश में पूरा एग्जाम चलेगा। ऐसा नहीं है कि सिर्फ इंग्लिश में होगा या ऐसा कुछ है। इंग्लिश लैंग्वेज है वो तो इंग्लिश में आनी, बाकी तो बायलिंगुअल ही रहेगा। तो रीजनिंग के भी 25 क्वेश्चन 25 मार्क्स के होंगे, बायलिंगुअल होगा और इसके लिए भी आपको 15 मिनट का समय मिलेगा। न्यूमेरिकल एबिलिटी की बात करें, 25 नंबर के क्वेश्चन होंगे, 25 ही मार्क्स का होगा, बायलिंगुअल होगा और 15 मिनट मिलेंगे। जनरल स्टडी, जनरल स्टडी थोड़ा सा ब्रॉड होता है, क्वेश्चन नंबर ऑफ क्वेश्चन उतना ही है 25, लेकिन आगे आपको फेज सेकंड में इसका फायदा मिलता है, पहले से अच्छी तैयारी रखते हो तो। जनरल स्टडी के 25 क्वेश्चन 25 नंबर के बायलिंगुअल और 15 मिनट मिलेंगे। 100 क्वेश्चन होंगे, 100 मार्क्स के होंगे और 60 मिनट का आपके पास समय होगा। ये फेज फर्स्ट है जिसे आप प्री बोल सकते हैं। अब देखिए नेक्स्ट अपने बात करें Syllabus की, तो Syllabus पूरा तो हम नेक्स्ट सेशन में डिस्कस करेंगे। मैं एक बार स्क्रीन से हट जाता हूं, ये आप देख सकते हैं पूरे का पूरा Syllabus है वो रहेगा। इंग्लिश लैंग्वेज का, फिर रीजनिंग का, फिर मैथ का मैंने दे रखा है। इधर जनरल स्टडी में history, geography, economics, general science और करंट अफेयर्स आता है। करंट अफेयर के 5 क्वेश्चन होते हैं, बाकी 20 क्वेश्चन है वो हिस्ट्री, जियोग्राफी, इकोनॉमिक्स और जनरल साइंस से रहते हैं। और ये सब जो है वो आप 8वीं तक की जो बुक्स है उसको अगर पढ़ लेते हैं, या फिर आजकल क्या है बहुत सारे आप देखते हैं कि यूट्यूबर्स है जिन्होंने 6 से लेकर 10 तक का भी एनसीईआरटी है वो करवा रखा है। नोट्स भी मार्केट में अवेलेबल है शॉर्ट में, तो आपको इतनी लंबी चौड़ी बुक्स नहीं पढ़नी है छठी से 8वीं तक की, तो आप उनका भी सहारा ले सकते हैं, मतलब बहुत ईजी है। बाकी इन सब के लिए बात करेंगे, आगे बढ़ेंगे अपने फेज सेकंड की बात करें तो देखिए भाई फेज सेकंड जो है इसके अंदर आपको 2 पेपर मिलेंगे, एक ही दिन होंगे 2 पेपर, है ना, ऐसा नहीं है कि अलग अलग होंगे। फेज फर्स्ट का रिजल्ट आने के बाद फेज सेकंड का होगा, ठीक है। तो पेपर फर्स्ट में 120 क्वेश्चन होंगे, 120 मार्क्स होंगे और आपको समय मिलेगा 90 मिनट का। इसमें क्या Syllabus होगा बात करते हैं। पेपर सेकंड है ये आपके प्रोफेशनल सब्जेक्ट यानी एग्रीकल्चर और उसके साथ बायो वगैरह भी होगी, बात करते हैं। 60 क्वेश्चन होंगे और 120 मार्क के होंगे। यहाँ हर एक क्वेश्चन 2 नंबर का है, ये बढ़िया चीज है। और 60 मिनट का टाइम मिलेगा, यहाँ पे टाइम भी आपके पास सफिशिएंट रहेगा औरों के कंपैरिजन में। अब देखो अगर हम बात करें प्रोफेशनल नॉलेज की। देखो प्रोफेशनल नॉलेज की मैंने बात की है ना भाई, जो सेकंड पेपर होगा वो साठ एमसीक्यू का होगा, यानी साठ क्वेश्चन आएंगे और 120 मार्क्स का रहेगा और 60 मिनट का समय मिलेगा। यही आपके प्रोफेशनल नॉलेज का है। आप बात समझ गए होंगे भाई, जो फर्स्ट पेपर है उसमें 120 क्वेश्चन, फेज सेकंड की बात कर रहे हैं, फेज फर्स्ट क्लियर कर दोगे तब, है ना, जो फेज फर्स्ट क्लियर करेगा वो फेज सेकंड के लिए एलिजिबल है। अब फेज सेकंड में दो पेपर है, एक में 120 क्वेश्चन होंगे और एक में 60 क्वेश्चन होंगे। मार्क्स दोनों के इक्वल है, 120 120। पेपर फर्स्ट के अंदर आपको 120 क्वेश्चन, एक एक क्वेश्चन एक एक नंबर का, टोटल 120। पेपर सेकंड में 60 क्वेश्चन, हर एक क्वेश्चन दो नंबर का और टोटल नंबर होंगे 120। ये एक ही दिन आपके पेपर होने हैं, फर्स्ट पेपर और सेकंड पेपर एक ही साथ होना है। जो सेकंड पेपर है उसको हम प्रोफेशनल नॉलेज बोलते हैं, सेकंड पेपर है उसको हम प्रोफेशनल नॉलेज, सारे बाइलिंगुअल रहेंगे। अब देखो जो आपका फेज सेकंड का फर्स्ट पेपर है उसमें क्या क्या आएगा। फेज जो सेकंड है उसका फर्स्ट पेपर, एक तो इंग्लिश आएगा जो आपके फेज फर्स्ट में भी था, फेज फर्स्ट में भी था और यहाँ फेज सेकंड में भी है, पहले पेपर में फेज सेकंड के 25 क्वेश्चन आएंगे, 25 ही मार्क्स के होंगे भाई, इंग्लिश का तो इंग्लिश में रहेगा और 20 मिनट मिलेंगे। रीजनिंग एबिलिटी 25 क्वेश्चन, 25 मार्क्स, बाइलिंगुअल और 20 मिनट का समय मिलेगा। न्यूमेरिकल एबिलिटी के लिए भी सेम 25 क्वेश्चन, 25 मार्क्स, बाइलिंगुअल और 20 मिनट का समय मिलेगा। जनरल स्टडी की बात करें तो यहां जनरल स्टडी के 45 क्वेश्चन आएंगे, 45 क्वेश्चन आएंगे, ठीक है, 20 क्वेश्चन बढ़ गए हैं, तो जनरल स्टडी में ये आपको फायदा मिलेगा। 45 ही मार्क्स का रहेगा, बाइलिंगुअल रहेगा और 20 मिनट का टाइम मिलेगा, समय कम मिलेगा। लेकिन जाहिर सी बात है यहां कौन से कैलकुलेशंस करने, आ रहा है तो ठीक है, नहीं आ रहा तो गया बस। चलिए टोटल नंबर ऑफ क्वेश्चन होंगे 120, मार्क्स भी होंगे आपके 120, समय होगा आपके पास टोटल 90 मिनट का। अब आप जाता है अपना professional knowledge paper second, phase second, paper second, दो ग्रुप में बांट दिए, ग्रुप ए और ग्रुप बी। आप ग्रुप ए भी चुन सकते हैं और आप ग्रुप बी भी चुन सकते हैं। ग्रुप ए से आप पेपर देना चाह रहे हैं तो एग्रीकल्चर, बोटनी और जूलॉजी, तीन सब्जेक्ट रहेंगे, एग्रीकल्चर, बोटनी और जूलॉजी। और अगर आप ग्रुप बी से पेपर देना चाह रहे हैं तो एग्रीकल्चर के साथ फिजिक्स और केमिस्ट्री रहेगा। अब जाहिर सी बात है मोस्ट ऑफ एग्रीकल्चर के स्टूडेंट ग्रुप ए में जाते हैं, ग्रुप बी में तो वही बच्चा जाता है जिसने बारहवीं नॉन मेडिकल से की है और फिर वो जनरली क्या है बीएससी में आया है। वो भी चांसेस कम है क्योंकि बीएससी के दौरान क्या है कहीं ना कहीं बोटनी को तो टच कर लेता है। लेकिन जो बीटेक वाले स्टूडेंट थे ना वो इस ग्रुप को चुनते हैं। बीटेक वाले जो स्टूडेंट थे ना वो फिजिक्स और केमिस्ट्री ग्रुप को चुनते हैं, उनके लिए यहाँ पे मार्जिन रहता है, है ना। आप सोचते हो यार फिजिक्स और केमिस्ट्री क्यों डाला, तो पीछे क्वालिफिकेशन में देखा होगा बीटेक वाले भी।
तो अगर बीटेक वाले हैं तो जाहिर सी बात है वो सेकंड ग्रुप से ज्यादा जाना पसंद करेंगे, और एग्रीकल्चर वाले मेरे जैसे वो सोचेंगे इनमें से आसान कौन सा है, तो आसान तो फिर ये लगेगा बोटनी और जूलॉजी वाला। 60 क्वेश्चन आएंगे और 120 मार्क्स के होंगे। अब हम बात कर लेते हैं इनका Syllabus क्या रहेगा, ये थोड़ा सा डिस्कस कर लेते हैं, छोटा है। मैंने फेज फर्स्ट के Syllabus को डिस्कस नहीं किया, उसको हम किसी अलग सेशन के अंदर है वो डिस्कस कर लेंगे। लेकिन यहाँ पे अगर बात की जाए, देखो एग्रीकल्चर में बहुत बड़ा पार्ट नहीं रहेगा, एग्रीकल्चर के डेटा रहेंगे खास करके सीरियल और पल्सेस को लेकर, एंटोमोलॉजी रहेगा, पैथोलॉजी रहेगा, प्लांट प्रोटेक्शन है तो एंटोमोलॉजी, पैथोलॉजी और नेमेटोलॉजी, और इसके अलावा एग्रीकल्चरल इकोनॉमिक्स। अब इन्होंने क्या है, बोटनी, बोटनी में ठीक ठाक टॉपिक दिए, जैसे सेल बायोलॉजी पूरा दे दिया, ठीक है। उसके बाद जिसमें टिश्यू, ऑर्गन्स, ऑर्गन सिस्टम आ गया, फिर जेनेटिक्स दे दिया, है ना, जेनेटिक्स, जेनेटिक्स के बाद प्लांट क्लासिफिकेशंस, है ना, प्लांट टेक्सोनॉमी दे दी, और उसके अलावा डाइवर्सिटी, इकोलॉजी दे दिया, लाइफ प्रोसेस, है ना, और इसके अलावा फिजियोलॉजी में फोटोसिंथेसिस, है ना, और उसके अलावा मैं बात करूं तो रेस्पिरेशन, श्वसन दे दिया, सर्कुलेशन दे दिया, मोमेंट्स जो भी पादप गतियां होती है, और बेसिक ऑफ बायोकेमिस्ट्री भी दे दिया, यानी जैव रसायन भी दे दिया, कोशिका विज्ञान दे दिया भाई, कोशिका विज्ञान में टिश्यू भी दे दिया, उत्तक, ऑर्गन्स दे दिए, ऑर्गन सिस्टम दे दिया, प्लांट के रेफरेंस में बोटनी की बात हो रही है, जेनेटिक्स यानी अनुवांशिकी दे दिया, प्लांट टेक्सोनॉमी दे दी, डाइवर्सिटी विविधता दे दी, इकोलॉजी पारिस्थितिकी दे दी, लाइफ प्रोसेस दे दिया, फोटोसिंथेसिस दे दिया, रेस्पिरेशन श्वसन दे दिया, सर्कुलेशन है वो दे दिया, और मोमेंट पादप गतियां दे दी, और बायोकेमिस्ट्री दे दिया। जूलॉजी की बात करें तो जूलॉजी में भी इन्होंने सेल और टिश्यू बहुत आसान हो जाएगा, दोनों में दे दिया ना, डिफरेंस पढ़ लोगे बस बात खत्म। ऑर्गन सिस्टम दे दिया, हेरिडिटी यानी जेनेटिक्स इधर भी दे दिया, वेरिएशन, हेरिडिटी एंड वेरिएशन यानी जेनेटिक्स ही है। एनिमल क्लासिफिकेशन ये थोड़ा सा एग्रीकल्चर वालों के लिए मुश्किल रहता है। माइक्रो ऑर्गेनिज्म पढ़ते ही अपने जनरली, और इंसेक्ट और रोडेंटस दे दिए है, यानी चूहे वगैरह है वो दे दिए हैं। बहुत ज्यादा मुश्किल काम नहीं है, आसान है, लेकिन यहाँ पे थोड़ा हमें ध्यान देना पड़ेगा। अगर कोई स्टूडेंट केमिस्ट्री से जाता है तो केमिकल बॉन्डिंग है, ऑर्गेनिक केमिस्ट्री है, बेसिक ऑफ एल्केन्स है, है ना, एल्काइंस है, एल्किनाइज है, एल्कोहल है, एल्डिहाइड है, एसिड है, इनऑर्गेनिक केमिस्ट्री है, और केमिस्ट्री इन डेली लाइफ है। फिजिक्स में मेजरमेंट, बेसिक फिजिक्स, लाइट और इलेक्ट्रिसिटी टॉपिक है वो दे दिए हैं, ठीक है। अब देखो भाई आप लोग तैयारी कैसे करेंगे। एग्रीकल्चर में तो बहुत कुछ आपको बताने की आवश्यकता नहीं है, लेकिन बाकी आप लोगों को अच्छा खासा है वो पढ़ना पड़ेगा। तो ऑनलाइन एग्रीकल्चर ई प्लेटफॉर्म किस लिए जाना जाता है? आपके परिणाम के लिए। तो ऑनलाइन एग्रीकल्चर पर जो ग्रुप ए वाला पार्ट है, जिसमें आपका इंग्लिश, रीजनिंग, न्यूमेरिकल और जीएस, ये तो फ़ेज़ फ़र्स्ट के फ़र्स्ट पेपर के लिए और फ़ेज़ सॉरी फ़ेज़ फ़र्स्ट के पेपर के लिए और फ़ेज़ सेकंड के फ़र्स्ट पेपर के लिए करवाएँगे ही, यानी सभी पेपर को टच करेंगे। उसके अलावा फ़ेज़ सेकंड का जो ग्रुप ए है, एग्रीकल्चर, बोटनी और जूलॉजी, वो वाला पार्ट है वो करवा रहे हैं। भाई देखो, ये जो पैकेज है आपका, ये दो हज़ार रुपए का है। इसमें आपको क्या मिलेगा? जो कंप्लीट Syllabus है उसके अकॉर्डिंग रिकॉर्डेड और प्लस लाइव क्लासेस भी मिलेगी। सारी लाइव क्लासेस नहीं मिलेगी, नोटिफिकेशन आने के बाद सारी की सारी लाइव मिलेगी, लेकिन नोटिफिकेशन आने के बाद लाइव के अकॉर्डिंग ही बैच का चार्जेस होंगे। लेकिन अगर कोई स्टूडेंट अभी इनरोल होता है तो उसको फिर लाइव भी इसी प्राइस में मिलेंगे, कोई एडिशनल चार्जेस उसको नहीं देना पड़ेगा। अभी शुरू में हम मैथ, रीजनिंग और इंग्लिश की लाइव क्लासेस देंगे और एग्रीकल्चर का जो है वो पूरे का पूरा रिकॉर्डेड मिलेगा। अभी बोटनी रिकॉर्डेड मिलेगी, जूलॉजी है वो भी आपको रिकॉर्डेड फॉर्म में मिलेगी, है ना। मैथ, रीजनिंग इनमें प्रैक्टिस की जरूरत है और रीजनिंग में प्रैक्टिस की जरूरत है, तो ये आपको लाइव क्लासेस है वो मिल जाएगी। और ये शानदार पैकेज सिर्फ दो हजार रुपए का है। वैकेंसी आने के बाद इसमें लाइव क्लासेस भी चलेगी, जो लाइव क्लासेस चलेगी वो भी इसी चार्जेस में रहेगी, कोई एडिशनल नहीं रहेगा। प्लस पीडीएफ नोट्स है वो एप्लीकेशन पे रहेंगे, कंप्लीट Syllabus करवाया जाएगा, मॉक टेस्ट और इसकी जो टेस्ट सीरीज होगी वो इस पैकेज में बिल्कुल फ्री रहेगी और स्पेशल डाउट सेशन है वो भी आप लोगों को दिए जाएँगे। ऑनलाइन एग्रीकल्चर एप्लीकेशन से ये पैकेज एक्सेस कर सकते हैं। ज्यादा जानकारी चाहते हैं तो दिए गए नंबर पे आप संपर्क कर सकते हैं। बाकी जो स्टूडेंट पहले से बैंकिंग वगैरह की तैयारी कर रहे हैं उनके लिए थोड़ा सा यहाँ पे एडिशनल जीएस प्लस बोटनी और जूलॉजी वाला पार्ट होता है। बाकी तो वो मैथ, रीजनिंग, इंग्लिश टच करके ही रखते हैं। और जो स्टूडेंट फ्रेशर है वो बिल्कुल जीरो से तैयारी कर सकते हैं, क्योंकि वैकेंसी आने के बाद तो सभी लोग है वो भागते ही भागते हैं। लेकिन आप लोगों के लिए सबसे शानदार ऑफर यही है कि अभी ये पूरा बैच आपको मिल ही रहा है, प्लस जब वैकेंसी आने पर लाइव क्लासेस मिलेगी, प्रैक्टिस जो बैच मिलेगा वो इसके साथ बिल्कुल फ्री मिलेगा। तो मिलते हैं स्टूडेंट नेक्स्ट जो भी इंफॉर्मेशन आती है उसके साथ। और करंट इंफॉर्मेशन के लिए जो भी नई इंफॉर्मेशन आती सारी की सारी यूट्यूब पे नहीं दे पाते हैं, इसलिए आप ऑनलाइन एग्रीकल्चर टेलीग्राम से भी जुड़ सकते हैं। इस पे डेली बेसिस पे फ्री क्विजेज होती है, पीडीएफ नोट्स भी मिलते हैं, क्विक अपडेट भी मिलते हैं और एमसीक्यूज के पीडीएफ भी आपको रेगुलर इस पर मिलते रहते हैं। तो आप टेलीग्राम को भी ज्वाइन कर सकते हैं सबसे तेजी से इंफॉर्मेशन पाने के लिए। Okay, thank you.